नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल D11 teams में। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पिछले मैच की वीडियो में मैंने आपको कहा था कि आप जीत सकते हो मर्सिडीज ए क्लास लिमोजिन, और ये देखिए स्क्रीन के ऊपर सचिन, शिवांश और रोहित ने बाजी मार ली है और पहुंच गए हैं लीडर बोर्ड टॉप पे। लेकिन आपके पास भी मौका इस कार को घर लाने का, जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे इंडिया और अफगानिस्तान के बीच होने वाले एशिया कप के मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा दुबई के ग्राउंड के ऊपर। 8 सितंबर यानी आज शाम को सात बज के तीस मिनट पे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहली बात दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो यहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और दोस्तों इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा, आपके लाइक से काफी मोटिवेशन मिलती है। सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं top picks on this match, यानी वो प्लेयर जिनको मैक्सिमम लोग अपनी टीम में सेलेक्ट करेंगे। लेकिन दोस्तों ये प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग के लिए तो अच्छे रह सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए अच्छे नहीं रह सकते, क्योंकि आपको पता है कि ग्रैंड लीग हर बार कोई ना कोई डिफरेंट प्लेयर जितवाता है। सबसे पहले हम देख लेते हैं टॉप पिक्स कौन रह सकते हैं। तो हमारी इंडिया की तरफ से रह सकते हैं रोहित शर्मा, ओपनिंग करते हैं, लास्ट मैच में बेहतर रन बनाए थे। विराट कोहली 3 नंबर पर बैटिंग करने आते हैं, हालांकि लास्ट मैच में 0 रन बनाए थे, उससे पहले अच्छा परफॉर्मेंस था। हार्दिक पांड्या 4 या 5 नंबर पर बैटिंग करने आ सकते हैं। उसके बाद यूजी चहल और भुवनेश्वर कुमार। इंडिया की तरफ से ये 5 प्लेयर है जिनको मैक्सिमम लोग अपनी टीम में सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि इन पांचों प्लेयरों ने इस टूर्नामेंट के अंदर ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया है अभी तक। वहीं दोस्तों आपके लिए अफगानिस्तान की तरफ से रहमानुल्लाह गुरबाज ओपनिंग करते हैं, मोहम्मद नबी 5 या 6 नंबर बैटिंग करने आते हैं, राइट आर्म ब्रेक बॉलिंग करते हैं, Rashid Khan right arm leg break bowling करते हैं और Mujeebur Rahman right arm off break bowling करते हैं। यानी ये 4 प्लेयर अफगानिस्तान की तरफ से हैं जिनको मैक्सिमम लोग अपनी टीम में लेने वाले हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अफगानिस्तान की टीम ने अभी तक अपने मैक्सिमम मैच शारजाह पे खेले हैं, जहां पे स्पिन को फेवर मिलता है और इसी वजह से लोग यहां पे तीन-तीन स्पिनरों के पीछे भागने वाले हैं। लेकिन इस मैच में आपके लिए ग्रैंड लीग का सिनेरियो कुछ और रह सकता है, वो जानने से पहले हम देख लेते हैं Pitch Report क्या कहती है। दोस्तों दुबई के ग्राउंड के ऊपर अब तक टोटल 6 मैच खेले गए हैं, जिसमें से 5 मैच सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं एशिया कप के अंदर। यानी दोस्तों टॉस तो बहुत क्रूशियल है, जो टीम टॉस जीतेगी वो बॉलिंग चूज करेगी। और इन 6 मैचों में फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 164 रन है और फर्स्ट इनिंग के एवरेज विकेट फॉल 7 है। यानी दोस्तों एक बात तो क्लियर है कि 6 में से 5 मैच सेकंड इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने जीते हैं, तो जो टीम टॉस जीतेगी वो बॉलिंग करने वाली है। सेकंड इनिंग के अंदर आपके लिए ड्यू, ड्यू काफी क्रूशियल रोल प्ले कर सकती है। वहीं दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर जो टीम पहले बॉलिंग करती है उसके बॉलर को पावर प्ले के अंदर स्विंग देखने को मिल सकती है। यानी दोस्तों अगर अफगानिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करती है तो फजल हक फारूकी, नवीन उल हक और फरीद अहमद मलिक आपके लिए क्रूशियल रोल प्ले कर सकते हैं। हालांकि ज़्यादातर लोग राशिद खान, मुजीबुर रहमान और मोहम्मद नबी के पीछे भागेंगे, लेकिन अगर अफगानिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करती है तो ये प्लेयर आपके लिए जीएल में अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं।
वहीं दोस्तों इंडिया की तरफ से भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह, अगर दीपक चाहर हो सकता है स्क्वाड में टीम शामिल कर ले, जब तक मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है, लेकिन हो सकता है स्क्वाड में दीपक चाहर को शामिल कर ले, आवेश खान को फिर से मौका दे दे। तो यहाँ पे भुवनेश्वर, अर्शदीप तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इनके बाद जो भी खेलेगा पेसर वो इंपॉर्टेंट रह सकता है। अब देखो दोस्तों एक खास बात और यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे हमने देखा कि maximum of time power play के अंदर विकेट फॉल होता है जो टीम पहले बैटिंग करती है। और दोस्तों यहाँ पे आर गुरबाज का सिलेक्शन 80% से ज़्यादा रहने वाला है। अगर आप जीएल में रिस्क लो तो ज़्यादा नहीं, एक टीम के अंदर रिस्क ले सकते हो। अगर इंडिया पहले बॉलिंग करे, अगर आपको भुवनेश्वर और अर्शदीप पे ज़्यादा ट्रस्ट हो, उस केस के अंदर ग्रैंड लीग की मात्र एक टीम में ज़्यादा में रिस्क मत लीजिएगा, क्योंकि मेरे को गालियां मत निकालिएगा। मैंने आपको लॉजिक बताया कि पावर प्ले के अंदर यहाँ पे विकेट फॉल होता है। उसके बाद दोस्तों केएल राहुल लगातार फ्लॉप हो रहे हैं, काफ़ी कम बंदे ध्यान देंगे और ये मेरे हिसाब से केएल राहुल के पास अच्छा मौका है अफगानिस्तान के खिलाफ रन स्कोर करने का, थोड़ा रुक के खेल सकता है, सीवीसी का भी अच्छा ऑप्शन रह सकता है ग्रैंड लीग के अंदर। उसके बाद दोस्तों इस ग्राउंड के ऊपर सबसे बड़ी खास बात क्या है कि हमने देखा कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है वो विकेट निकालता है और उस स्पिनर का नाम था मोहम्मद नवाज, पाकिस्तान की तरफ से दो मैच इंडिया के खिलाफ खेले थे और दोनों मैचों को मिला के पांच विकेट निकाल के ले गया था। अब दोस्तों इंडिया की टीम में Axar Patel left arm orthodox spinner है और इस मैच में तो अक्षर पटेल को मौका देना ही चाहिए। और दोस्तों इस मैच में मेरे हिसाब से रवि बिश्नोई को भी मौका मिलना चाहिए, तो ये दोनों प्लेयर आपके लिए काफी क्रूशियल रह सकते हैं ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से। बाकी दोस्तों टॉस जीतो बॉलिंग करो, सिंपल सिनेरियो है। फिर भी दोस्तों पिच के रिगार्डिंग अगर कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा और टेलीग्राम का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लिंक पे क्लिक करके आज से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो दोस्तों Playing XI और प्लेयर कंपैरिजन देखने से पहले हम बात कर लेते हैं कि आप कैसे जीत सकते हो महिंद्रा थार और मर्सिडीज ए क्लास लिमोजिन। सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करना है, My11Circle ऐप को डाउनलोड करना है। और अगर दोस्तों आप My11Circle ऐप पे मेगा लीग जीतते हो इंडिया और अफगानिस्तान के मैच में तो आपको मिलेगा first prize as a Mahindra Thar. अब My11Circle ऐप पे ही क्यों खेलना है, क्योंकि दोस्तों My11Circle ऐप पे आपको थोड़ा कम कॉम्पिटिशन देखने को मिलेगा as compare to other fantasy platform, चाहे आप खुद कंपेयर कर सकते हो, यानी कंपटीशन कम होगा तो जीतने के चांस ऑटोमेटिक बढ़ जाएंगे। इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आप एशिया टी ट्वेंटी के अंदर My11Circle ऐप पे लीडर बोर्ड टॉप करते हो तो आप जीत सकते हो Mercedes A class limousine as a first prize. सबसे ज्यादा ऑफर My11Circle ऐप दे रहा है, सबसे कम कंपटीशन My11Circle ऐप पे है। तो जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए। और अगर आप अभी हमारे लिंक से डाउनलोड करके फर्स्ट deposit करते हो तो आपको मिलेगा 20% एक्स्ट्रा कैश। और साथ ही दोस्तों अगर आप अभी फर्स्ट deposit करते हो तो आपको मिलेगा पंद्रह सौ रुपये का बोनस। देखो दोस्तों सबसे ज्यादा offer My11Circle ऐप पे, सबसे कम कंपटीशन My11Circle ऐप पे, तो जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle ऐप डाउनलोड कीजिए और खेलना स्टार्ट कीजिए।
और दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं probable playing 11 of India with batting order. देखो दोस्तों प्रिडिक्टेड Playing XI है, अगर इस Playing XI में कोई एक या दो चेंज होगा तो चीज मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों इंडिया की तरफ से आपको ओपनिंग करते दिखेंगे रोहित शर्मा और केएल राहुल, और तीन नंबर पर बैटिंग करने आ सकते हैं विराट कोहली। यानी दोस्तों इंडिया के लिए ये तीन प्लेयर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आएंगे। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की कमान संभालेंगे सूर्य कुमार यादव, हार्दिक पांड्या, अक्षर पटेल और दीपक हुड्डा में से कोई एक खेल सकता है। इस मैच में हाई चांस है अक्षर पटेल को मौका दिया जा सकता है। उसके बाद दिनेश कार्तिक और ऋषभ पंत में से कोई एक खेल सकता है। हाई चांस है दिनेश कार्तिक को इस मैच में मौका दिया जा सकता है। उसके बाद बॉलिंग की कमान संभालेंगे भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह और दोस्तों उसके बाद यहाँ पे अवेश खान और रवि बिश्नोई में से कोई एक खेल सकता है और यूजी चहल। हो सकता है दोस्तों इस मैच में रवि बिश्नोई को मौका दिया जाए और हो सकता है अवेश खान को मौका दिया जाए। और अगर दोस्तों इंडिया की टीम दीपक चाहर को स्क्वाड में शामिल करेगी तो हो सकता है दीपक चाहर को इस मैच में मौका दिया जाए, लेकिन दीपक चाहर का कंफर्म नहीं है दोस्तों, क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक ऐसी कोई न्यूज नहीं है। तो यहाँ पे मान के चलते हैं कि रवि बिश्नोई को थोड़ा ज्यादा चांस है कि मौका मिल सकता है। अगर दोस्तों हम बात करें इंडिया की तरफ से सेफ ऑप्शन तो रोहित, राहुल, विराट तीनों सेफ है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे खेल क्या है कि टॉप ऑर्डर का अगर एक बैट्समैन जल्दी आउट होता है फिर आपके लिए यादव और पांड्या दोनों क्रूशियल रह सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, आपको सेलेक्ट कैसे करना है। अभी के लिए मान के चलते हैं कि रोहित और विराट सेफ है। उसका यहाँ पे राहुल है वो ग्रैंड लीग की टॉप पिक है, इस प्लेयर को आप ग्रैंड लीग में सीवीसी भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद अगर अक्षर पटेल खेले तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर। उसके बाद अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करे तो भुवी और अर्शदीप दोनों इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर दिनेश कार्तिक खेले तो अच्छा फिनिशर का रोल प्ले कर सकते हैं और हार्दिक पांड्या इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। और अगर रवि बिश्नोई खेलते हैं तो ये प्लेयर भी काफी क्रूशियल रोल प्ले कर सकते हैं। बाकी दोस्तों प्रेडिक्टेड Playing XI है, अगर इस Playing XI में कोई एक या दो चेंज होगा तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं playing 11 of Afghanistan with batting order. देखो दोस्तों प्रेडिक्टेड Playing XI है, अगर इस Playing XI में कोई एक या दो चेंज होगा तो वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों अफगानिस्तान की तरफ से आपको ओपनिंग कर देखेंगे हजरतुल्लाह जजाई और रहमानुल्लाह गुरबाज, और तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं इब्राहिम जादरान। यानी दोस्तों अफगानिस्तान के लिए ये तीन प्लेयर आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की कमान संभालेंगे नजीबुल्लाह जादरान, करीम जन्नत, मोहम्मद नबी और राशिद खान और सैमुल्लाह शिनवारी। और बॉलिंग की कमान संभाल सकते हैं नवीन उल हक, मुजीबुर रहमान, फजल हक फारूकी। उसके बाद राशिद खान बॉलिंग करेंगे और मोहम्मद नबी बॉलिंग करेंगे। हो सकता है एक और एक आध ओवर की बॉलिंग शिनवारी कर दे। अब देखो दोस्तों ये वाला मैच खेला जाएगा दुबई के ग्राउंड के ऊपर। यहाँ पे अफगानिस्तान की टीम क्या कर सकती है, यहाँ पे अफगानिस्तान की टीम फरीद अहमद मलिक को मौका दे सकती है किसी एक स्पिनर की जगह, क्योंकि दुबई के ग्राउंड के ऊपर फास्ट बॉलरों का थोड़ा दबदबा रहता है। अगर दोस्तों हम बात करें सेफ ऑप्शन तो आपके लिए गुरबाज सेफ है, इब्राहिम जादरान सेफ है, नजीबुल्लाह जादरान सेफ है, तीन ये सेफ है, नबी सेफ है, राशिद खान सेफ है, मुजीब सेफ रह सकते हैं और फजल हक फारूकी सेफ रह सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से जाओ तो आपको सबसे बड़ी बात बता दूं कि इस ग्राउंड के ऊपर राइट आर्म लेग ब्रेक जो स्पिनर होता है उसको बहुत ही कम विकेट मिले और right arm off break spinner को भी कम विकेट मिले। एग्जाम्पल वेनेंदु सरंगा लगातार दो तीन मैचों इस ग्राउंड के ऊपर फ्लॉप रहे हैं। दूसरा एग्जाम्पल यूजी चहल, चार में से मात्र तीन मैचों में विकेट निकाले हैं। और ऑफ स्पिनर की बात करें तो अश्विन लास्ट मैच में मात्र एक विकेट निकाल पाए थे।
तीक्षणा ने काफी मैच खेले लेकिन एक आधा विकेट ही निकाल पाए, यानी यहाँ पे राइट आर्म लेग ब्रेक और ऑफ ब्रेक स्पिन इतना अच्छा कमाल नहीं कर पाए। तो ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो आप राशिद पे रिस्क लो, आप मुजीब पे रिस्क लो और उनकी जगह नवीन उल हक, फजल हक फारूकी और फरीद अहमद मलिक फास्ट बॉलर पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट कर सकते हो। रिस्क लो तो अपने दम पे लेना, मेरे को आके मत बोलना। मैंने आपको रिकॉर्ड बताया कि लेग ब्रेक और ऑफ ब्रेक स्पिनर को कम विकेट मिले, बाकी आपको अगर लगे सेफ तो सेफ लेना और रिस्क लेने से पहले एक बार फाइनल Pitch Report याद से देख लेना। अगर Pitch Report में ऐसा बोला जाए कि पिच ड्राई है, पिच ड्राई है, पिच यूज्ड है या पिच के अंदर सूखा ग्रास है तो वहां पे स्पिनर चलेंगे। अगर ये बोला जाए कि पिच में नमी है, पिच वेट है, उस केस के अंदर आपके लिए पेसर चलेंगे। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। बाकी फाइनल Pitch Report मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों अब हम करते हैं प्लेयर कंपैरिजन। देखो दोस्तों प्लेयर कंपैरिजन हम करने वाले हैं सेक्शन वाइज। सबसे पहले हम बात करेंगे विकेट कीपर सेक्शन के बारे में। विकेट कीपर हमारे पास इंडिया की तरफ से ऋषभ पंत चार नंबर बैटिंग करने आए थे, लास्ट मैच में सत्रह रन बनाए थे। दिनेश कार्तिक लास्ट मैच नहीं खेले थे। रहमानुल्लाह गुरबाज है, ओपनिंग करते हैं अफगानिस्तान की तरफ से। सबसे पहली बात, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो फर्स्ट चॉइस है रहमानुल्लाह गुरबाज, क्योंकि ओपनिंग करते हैं, विकेट कीपिंग करते हैं, रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है। वहीं दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो अगर अफगानिस्तान की टीम पहले बैटिंग करती है और अगर आप इंडिया की तरफ से भुवनेश्वर और अर्शदीप पे ज्यादा ट्रस्ट दिखाते हो, उस केस में आप कुछ टीमों में गुरबाज को ड्रॉप करके डीके या पंत में से जो भी खेले उसके साथ जा सकते हो। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैट्समैन के बारे में। देखो दोस्तों बैट्समैन हमारे पास इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा ओपनिंग करते हैं, लास्ट मैच में बेहतर रन बनाए थे। के राहुल ओपनिंग करते हैं, लास्ट मैच में छह रन बनाए थे। विराट कोहली तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में जीरो पे आउट हो गए थे। और सूर्य कुमार यादव चार नंबर बैटिंग करने आते हैं और लास्ट मैच में थर्टी प्लस रन बनाए थे। वहीं दोस्तों हमारे पास अफगानिस्तान की तरफ से नजीबुल्लाह जादरान चार या पांच नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं। हजरतुल्लाह जजाई ओपनिंग करते हैं। उस्मान गानी को अभी तक मौका मिला नहीं है। आई जादरान तीन नंबर बैटिंग करने आते हैं और शिनवारी को एक मैच में शिनवारी ने अभी तक ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिया, कोई खास इतना इंप्रेसिव नहीं किया। सबसे पहली बात दोस्तों, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो first choice Rohit Sharma, second choice Virat Kohli, third choice आप राहुल और यादव में से किसी एक को दे सकते हो। वहीं दोस्तों अफगानिस्तान की तरफ से फर्स्ट चॉइस इब्राहिम जादरान और सेकंड चॉइस नजीबुल्लाह जादरान, इन दोनों प्लेयर के साथ जा सकते हो। अगर दोस्तों आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आप राहुल को सीवीसी ट्राई कर सकते हो एक टीम के अंदर, लगातार फ्लॉप हो रहा है, ये लास्ट मौका इस प्लेयर को अगर अच्छा परफॉर्म करना है तो। उसके बाद विराट कोहली अच्छा ऑप्शन है, रोहित भी अच्छा ऑप्शन है। वहीं दोस्तों अगर आप अफगानिस्तान की तरफ से बात करें तो आप हजरतुल्लाह जजाई पे ज्यादा फोकस कर सकते हो। ये प्लेयर है दोस्तों, इस प्लेयर का सिलेक्शन थोड़ा कम होगा तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकता है और शिनवारी पे भी ज्यादा फोकस कर सकते हो। दोस्तों हम बात कर लेते हैं ऑलराउंडर के बारे में। देखो दोस्तों ऑलराउंडर हमारे पास इंडिया की तरफ से Hardik Pandya right arm medium bowling करते हैं, छह नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में सत्रह रन कोई विकेट नहीं। Axar Patel left arm orthodox spinner है, लास्ट मैच नहीं खेले थे। Deepak Hooda right arm off break, तीन रन लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं की थी। वहीं दोस्तों हमारे पास अफगानिस्तान की तरफ से Mohammad Nabi right arm off break spin bowling करते हैं, Karim Janat right arm medium bowling करते हैं और Azmatullah Omarzai right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच नहीं खेले थे। सबसे पहली बात, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो first choice Hardik Pandya, second choice Mohammad Nabi और थर्ड चॉइस अक्षर पटेल। अगर अक्षर पटेल खेलते तो फिक्स रखना आपको थर्ड चॉइस। अगर दोस्तों आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आप अक्षर पे ज्यादा ट्रस्ट दिखा सकते हो, मोहम्मद नवाज वाला काम कर सकता है, प्लेयर दो तीन विकेट निकाल के लेकर जा सकता है। हार्दिक पांड्या अच्छा कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन है। और अगर दोस्तों आपको लगे कि पिच में स्विंग स्पिन से ऑप्शन नहीं, यानी स्पिन नहीं मिल रही विकेट को या स्पिन नहीं होगी फाइनल Pitch Report देखने के बाद, तो यहाँ पे आप मोहम्मद नबी को ड्रॉप करने का ले सकते हो। रिस्क बहुत बड़ा है, सेफ जाना हो तो मत लीजिएगा। अगर आपको लगे कि स्पिन नहीं होगी पिच के अंदर, स्पिनर के लिए मदद नहीं है, उस केस के अंदर आप ऐसा रिस्क ले सकते हो।
तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं बॉलर के बारे में। देखो दोस्तों बॉलिंग में पास इंडिया की तरफ से Bhuvneshwar Kumar right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। Arshdeep Singh left arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। यूजी चहल को लास्ट मैच में तीन विकेट, अश्विन को लास्ट मैच में एक विकेट पंद्रह रन, अवेश खान लास्ट मैच नहीं खेले थे, रवि बिश्नोई भी लास्ट मैच नहीं खेले थे। वहीं दोस्तों हमारे पास अफगानिस्तान की तरफ से Rashid Khan right arm leg break bowling करते हैं, Mujeebur Rahman right arm off break bowling करते हैं, नवीन उल हक राइट आर्म फास्ट और फजल हक फारूकी लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम। और अगर दोस्तों यहाँ पे पिच में स्विंग ना हुई उस केस में हो सकता फरीद अहमद मलिक और फजल फारूकी दोनों को मौका दे दे, दोनों left arm fast medium bowler है, दोनों पावर प्ले में बॉलिंग करने आएंगे और तबाही मचा सकते हैं, चीज ध्यान में रखनी है। सबसे पहली बात, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो first choice for sure Bhuvneshwar, second choice Arshdeep, third choice Rashid Khan, fourth choice Mujeebur Rahman, Fazal Haq Farooqi और नवीन उल हक में से किसी एक को दे सकते हो, क्योंकि थोड़ी स्पिन को प्रॉब्लम है इस ग्राउंड के ऊपर। अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आप क्या कर सकते हो, रवि बिश्नोई खेलते तो रवि बिश्नोई को मौका दो, चहल को मौका दो। अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करे तो भुवी और अर्शदीप में से किसी को सीवीसी ट्राई कर सकते हो। अगर दोस्तों अफगानिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करे तो फजल फारूकी, फरीद अहमद मलिक इनमें से जो भी खेले उसको सीवीसी ट्राई कर सकते हो, या फिर आप राशिद खान पर ज़्यादा ट्रस्ट दिखा सकते हो। बाकी दोस्तों मैंने आपको सेफ ऑप्शन बता दिए, ग्रैंड लीग की एक अलग सी वीडियो बताऊंगा जिसके अंदर मैं आपको टीम कॉम्बिनेशन बना के दिखाऊंगा, तो वो वीडियो भी आप याद से देख लीजिएगा। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। देखो दोस्तों मैंने यहाँ पे एक डेमो, डेमो टीम बनाई है जिसके अंदर विकेट कीपर में लिया गुरबाज को, बैटिंग में लिया रोहित, विराट, नजीबुल्लाह जादरान और इब्राहिम जादरान को, ऑलराउंडर में लिया मोहम्मद नबी, अक्षर पटेल और हार्दिक पांड्या को, बॉलिंग में लिया भुवनेश्वर कुमार और अर्शदीप सिंह को। अब देखो दोस्तों ये टीम मैंने डेमो बनाई है, थोड़ा रिस्क लिया है। अब देखो दोस्तों मैंने डेमो टीम बनाई है, यहाँ पे मैंने थोड़ा रिस्क लिया है। यहाँ पे आप अक्षर को ड्रॉप करके राहुल को मौका दे सकते हो, या फिर दोस्तों यहाँ पे आप अफगानिस्तान के एक बैट्समैन को ड्रॉप करके राहुल को मौका दे सकते हो एज ए सेफ ऑप्शन। थोड़ा रिस्क ही जाओ अगर आपको लगे कि फजल फारूकी और फरीद अहमद मलिक इनमें से आप किसी को अपनी टीम में ट्राई कर रहे हो, और नवीन उल हक, इन तीनों में से आप अगर किसी दो को अपनी टीम में ट्राई कर रहे हो, और यहाँ पे अगर अफगानिस्तान की टीम पहले बॉलिंग कर रही है उस केस में आप कुछ टीमों में यहाँ पे सूर्या को ट्राई कर सकते हो, लेकिन रोहित और राहुल में से किसी एक को ड्रॉप करके। उसके बाद दोस्तों अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करे तो भुवी और अर्शदीप अच्छे ऑप्शन है, अक्षर पटेल विकेट निकाल के लेके जा सकता है। हो सकता है मोहम्मद नबी को विकेट ना मिले क्योंकि अगर स्पिनर को फेवर ना हो पिच से तो, तो फाइनल Pitch Report याद से देख लीजिएगा। अब दोस्तों अगर कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों विराट अच्छा ऑप्शन है, हार्दिक अच्छा ऑप्शन है, भुवनेश्वर अच्छा ऑप्शन है, यहाँ पे रोहित भी अच्छा ऑप्शन रह सकता है, ये कुछ प्लेयर अच्छे ऑप्शन रह सकते हैं। एक चीज़ और दोस्तों ग्रैंड लीग की एक आधी टीम में राहुल के ऊपर रिस्क ले सकते हो, लगातार फ्लॉप चल रहा है, बहुत कम बंदे ध्यान देंगे। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने My11Circle ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। देखो दोस्तों My11Circle ऐप पे आप जीत सकते हो Mahindra Thar as a first prize अगर आप मेगा लीग जीतते हो तो। अगर आप लीडर बोर्ड टॉप करते हो एशिया टी ट्वेंटी के अंदर तो आप जीत सकते हो मर्सिडीज ए क्लास लिमोजिन। और अगर आप अभी हमारे लिंक से डाउनलोड करते हो और फर्स्ट deposit करते हो तो आपको मिलेगा ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश। तो जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle ऐप डाउनलोड कीजिए और खेलना स्टार्ट कीजिए। This game is financially risky and habit forming. Play responsibly.